Hello champions, welcome to fantasycricball. World cup 2023 का दूसरा सेमीफाइनल जो कि खेला जाने वाला है south Africa versus Australia के बीच में सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को कोलकाता के ईडन गार्डन में ये मुकाबला शेड्यूल्ड है दो बजे दोपहर में। इस मैच के लिए तैयार जाना गाइस, क्योंकि ये बहुत बड़ा महामुकाबला होने वाला है। दोनों ही टीमें काफी ज्यादा स्ट्रांग है और पहला सेमीफाइनल जो जो प्रेडिक्शन वीडियो में बताई गई थी, इंडिया तो फाइनल पहुंचना तय था, वही हुआ जैसा होना था। इंडिया का फाइनल जीतना भी ऑलमोस्ट जैसा कि हम सब चाहते जीते। लेकिन गाइस अगर पहले सेमीफाइनल की बात करें, एग्जैक्ट वीडियो में जो जो चीजें बताई थी मैंने, सारी चीजें वैसी हुई है। चाहे आप समी वाले प्रेडिक्शन की बात कर लो, आप विराट कोहली के शतक वाली बात कर लो, कैप्टन बना के दिया था, Daryl Mitchell, Kane Williamson, Rohit Sharma, Shubman Gill, KL Rahul, सारी प्रेडिक्शन एज इट इज गई है। और जिसको भरोसा नहीं है वो कल की हमारी वीडियो उठा के देख लेना, हमारे शॉर्ट्स की टीम उठा के देख लेना गाइस। अगर आप उस टीम के साथ जाते तो आपकी विनिंग तय थी, कोई भी आपके आगे पीछे नहीं, आपको हरा नहीं पाता। और आप जाके सारे प्रूफ ऑलरेडी पड़े हुए हैं, ऐसा कोई भी बातें बोलने के लिए नहीं बोली जा रही, तो आप जाके खुद चेक कर सकते हो गाइस, ठीक है। हालांकि अब बात करेंगे हम इस मैच की, वो मैच काफी तगड़ा हुआ था, इंडिया ने कुछ जैसी जीत जीतनी थी इंडिया ने जीत ली। लेकिन गाइस यहाँ पर ये दोनों टीमों की बात करें तो दोनों टीमें इस वर्ल्ड कप में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। लीग मैचेस में नौ नौ मैच में सात सात मैचेस दोनों ही टीमों ने जीता है। हालांकि नेट रन रेट के हिसाब से साउथ अफ्रीका रैंक टू पे थी, लेकिन गाइस पांच बार की वर्ल्ड चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को सेमीफाइनल में बीट करना बहुत मुश्किल होने वाला है। यहां पर अगर ऑस्ट्रेलिया जीतती है तो छठा फाइनल खेलने वाली है। और वहीं बात करें अगर साउथ अफ्रीका के लिहाज से, तो अगर साउथ अफ्रीका यहाँ सेमीफाइनल खेल अगर जीत जाती है तो अपना पहला फाइनल मैच सबसे पहली बार, काफी इमोशनल मोमेंट होगा, फिर वो पहली बार साउथ अफ्रीका फाइनल खेलेगी। और शायद ऐसा हो भी जाए क्योंकि साउथ अफ्रीका इस बार के वर्ल्ड कप में विनर की तरह परफॉर्म किए गए। चाहे आप बात करो सारे प्लेयर्स काफी अच्छे परफॉर्मेंस दिए, ऐसा मत समझना कि ये दोनों टीमें पहली बार सेमीफाइनल में भिड़ चुकी हैं। पहले भी दो बार दोनों टीमें सेमीफाइनल में भिड़ी है। उन्नीस सौ निन्यानवे में जो कि टाई हुआ था, वहां सिक्स मैच में वहां पर अच्छे रन रेट की वजह से ऑस्ट्रेलिया ने क्वालिफाई किया था। और दो हज़ार सात में भी दोनों टीमें भिड़ी थी, जहां पर ऑस्ट्रेलिया ने पछाड़ दिया था साउथ अफ्रीका को और वर्ल्ड फाइनल में पहुंची थी। तो इस बार क्या वही कहानी फिर दोहराने वाली है या साउथ अफ्रीका सारा हिस्सा बराबर करने वाली है, सारा हिसाब होगा बराबर? ये सारी बातों के साथ साथ गाइस आपको तीन ऐसे प्लेयर बताने वाली हूं जिनको इस मैच में बिल्कुल नहीं लेना है। क्विंटन डिकॉक और मैक्सवेल इस मैच में बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं गाइस। इसके अलावा बात करें आपसे, आपको यहाँ पर वार्नर, स्टीव स्मिथ, मिचेल मार्श में कौन ज्यादा पॉइंट दिलाने वाला है। सामने वाली टीम से जिस तरह से रसी वेंडर दसन की बात कर लें, जिस तरह से एडम मार्करम, मार्को जेंसन, कुर्जी ने लास्ट मैच में चार विकेट लिया, रबाडा, शम्सी सारे अच्छी फॉर्म में, वहीं ऑस्ट्रेलिया की गेंदबाजी इस बार उतनी स्ट्रांग नजर नहीं आई है हालांकि। लेकिन इस मैच में चाहे बात करें हेजलवुड की, मिचेल स्टार्क की, एडम ज़ैम्पा की, तीनों ही बॉलर ऑस्ट्रेलिया के खेमे से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो गाइस वो कौन से तीन प्लेयर होंगे जिनको इस मैच में नहीं लेना है, कैप्टन वाइस कैप्टन किसको क्रिएट करना है, इसके साथ ही साथ इस मैच की ग्रैंड लीग टीम क्या होने वाली है, वेन्यू स्टैट्स, कोलकाता की पिच कैसी होगी, वहां पेसर स्पिनर में किसको मदद मिलेगी, पहले जो मैचेस खेले गए हैं वो किस तरह के खेले गए हैं, रीसेंट परफॉर्मेंस सारे खिलाड़ियों की, बॉलिंग ऑर्डर क्या रहेगी, इसके अलावा head to head record, grand league pick और इस मैच का ट्रम्प कार्ड प्लेयर जो आपको ग्रैंड लीग जिता सकता है। तो cricket वर्ल्ड कप 2023 का दूसरा फाइनल में पहुंचने वाली टीम कौन सी होने वाली है, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखना गाइस, क्योंकि सारी प्रेडिक्शन आपको बताऊंगी। तो यहाँ पर एक बात और है, आपको पता है वर्ल्ड कप के हर मैच में गिव अवे स्पेशल है, तो आपको गिव अवे यहाँ पर फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट के साथ दो इजी क्वेश्चन का आंसर देना है गाइस, और बाकी Telegram पे जुड़ जाना है क्योंकि बैक टू बैक आग लगा रही Fantasy CricBall की टीम ने इस बार वर्ल्ड कप में बहुत बड़ा धमाका किया और इतने अपडेट आपके साथ कंटिन्यूअसली हम बने रहते हैं हर एक मोमेंट हर एक टाइम में, और आपको हर एक मैच की स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की टीम बिल्कुल फ्री मिलती है, कोई भी पैसे चार्ज नहीं किए जाते। इवन आपके किसी भी फैंटेसी ऐप्स रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम भी होती है ना, related to your withdrawal, related to your verification, तो आप डायरेक्ट आके मुझे डीएम कर सकते हो। कोशिश होती है कि 24 आवर के अंदर आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको दिया जाए। तो गाइस Telegram पे जुड़ जाना है और इसीलिए लिंक डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पिन है इस सेकंड मैच की धमाकेदार टीम, और मैं दावे के साथ कह सकती हूँ इस मैच में आपका क्लीन स्वीप करना तय है। इस मैच में हम आपको जिताएंगे गाइस, कंफर्म बता सकती हूँ। बाकी आपको Telegram पे जुड़ना कैसे, सबसे पहले चैनल में नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब, यहाँ नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा सब्सक्राइब बटन का, पहले सब्सक्राइब कर दो, उसके जस्ट ऊपर ऑप्शन दिखेगा मोर बटन का, मोर पे क्लिक करते हैं आपके फोन में ओपन होगा ये पेज, यहाँ पर दिखेगी Telegram की लिंक, लिंक पे क्लिक करते ही आपके फोन में ओपन हो जाएगा Telegram चैनल, यहाँ से कर लेना है ज्वाइन। गाइस 95,000 से ज्यादा लोगों ने भरोसा दिखाया है CRICBALL फैमिली के ऊपर, अब आपकी बारी है और आपका कितना फायदा होने वाला है ये आप जब मेरे साथ जुड़ोगे तब आपको पता चलेगा कि आपके साथ हम कितना ज्यादा आपका साथ देते हैं और होल पैकेज हम आपको बिल्कुल फ्री देते हैं, जिसके लिए आप बहुत सारे पैसे भी दे रहे हो और वो सारी चीजें आपको मेरे साथ फ्री मिलती है और इतना इंस्टेंट सॉल्यूशन कोई नहीं देगा। ग्रैंड लीग हर एक चीज, हर एक चीज ग्रैंड लीग पे, ग्रैंड लीग टीम सब कुछ आपको मिलेगा। तो गाइस Telegram पे सबसे पहले तो सब लोग जाओ Telegram पे जुड़ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, अच्छी वीडियो बनाइए और वहीं पर आपको सबसे ऊपर लिंक मिलेगा, ज्वाइन कर लेना। वेन्यू की बात करेंगे गाइस कि ईडन गार्डन कोलकाता का पिच कैसा होने वाला है। देखो बैटिंग पिच है, बल्लेबाजों को काफी ज्यादा यहाँ मदद मिलती है। इस मैच में भी बहुत, ये भी एक जैसा लास्ट भी हमने बोला था, ये मैच भी एक हाईएस्ट स्कोरिंग मुकाबला होने वाला है क्योंकि दोनों ही टीमों की बैटिंग लाइन काफी ज्यादा स्ट्रांग है। बाउंस यहाँ पर स्टार्टिंग में होगा तो वहां पर गाइस देखो पेसर को भी मदद मिलेगी, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा स्पिनर गेम में आते जाएंगे। बाकी गाइस देखो आगे पिच स्टार्ट्स की बात करने से पहले मैं आपको बताऊंगी कि ये मैच आपको खेलना कहाँ है। तो ये मैच आपको खेलना है स्पोर्ट्स बाजी पे और आपको खेलना है मेरे साथ और मैं खेलने वाली हूँ स्पोर्ट्स बाजी पे, क्योंकि guys one of the best app, अगर मैं रिसेंट कंडीशन की बात करूं तो यहाँ पर सबसे अच्छी, सबसे बेस्ट, सबसे इजी टू प्ले और इजी टू विन, जहां पर आपको कंपटीशन बहुत कम मिलने वाला है। Low competition, instant withdrawal, twenty four into seven customer support के साथ गजब की यूआई। तो गाइस फटाफट जाओ डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, और यहाँ पर आपको देख सकते हो आप मात्र दस रुपए लगा के आईफोन फोर्टीन भी जीत सकते हो। और इसके अलावा आपको क्या करना है ना, डाउनलोड करने के बाद आपको करना है फाइव हंड्रेड का डिपॉजिट। फाइव हंड्रेड के डिपॉजिट के साथ आपको कोड यूज करना है एस बी मेगा। इससे आपको फायदा क्या मिलने वाला है, इससे आपको मिलेगा ये मेगा लीग खेलने आपको फ्री में, आपको मेगा लीग फ्री में खेलने को फायदा मिलने वाला है। गाइस हर एप्लीकेशन आपको फ्री कॉन्टेस्ट दे देगी, लेकिन मेगा लीग फ्री में खेलने का मौका कोई नहीं देगा, क्योंकि वहां पर आप कोई भी अमाउंट जीत सकते हो और ये सिर्फ और सिर्फ स्पोर्ट्स बाजी आपको दे रहा है। तो जल्दी से जाओ डाउनलोड करो और वो आपके पाँच सौ रुपए एज it is रहेंगे और फ्री में मेगा लीग भी खेलोगे और वो पाँच सौ का स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग जो खेलना है वो खेल लेना। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी और Telegram पे भी मिल जाएगी। अगर आपको इनवाइट कोड में CRICBALL यूज जरूर करना ताकि मुझे पता चल सके आप मेरे परिवार का हिस्सा, और जो लोग भी यहाँ CRICBALL फैमिली के हैं सब लोग को आज डाउनलोड कर लेना है। ठीक है गाइस, चलो आगे बात कर लेते हैं यहाँ पर पिच स्टार्ट्स की। टोटल अगर बात करूँ थर्टी फोर मैच खेले गए हैं। फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने ज्यादातर मैचेस जीते हैं। एवरेज स्कोर की बात करूं तो टू फिफ्टी सिक्स है, हाईएस्ट स्कोर इंडिया ने बनाया चार सौ चार पे पांच विकेट है। लोएस्ट स्कोर साउथ अफ्रीका तिरासी पे दस है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दो सौ से नीचे का स्कोर पांच बार, दो सौ से दो सौ उनचास का स्कोर दस बार बना है, ढाई सौ से दो सौ निन्यानवे ग्यारह, तीन सौ प्लस का स्कोर भी काफी इजिली पिच पे बनता है। पेस वर्सेस स्पिन में मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि पेसर को ज्यादा मदद मिलने वाली है। लास्ट जो मैच खेला गया था इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच में गाइस, यहाँ पर देखो आप उन्नीस विकेटें गिरी थी। यहाँ पर इंग्लैंड ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए काफी अच्छा स्कोर किया था। उन्नीस में से आपकी तेरह विकेटें निकाली थी आपके पेसर ने और स्पिनर को मिली थी मात्र पांच विकेट। एक और मैच देख लेते हैं यहाँ पर इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका। यहाँ पर भी देखो इंडिया ने फर्स्ट इनिंग में तीन सौ प्लस स्कोर किया, पंद्रह विकेटें गिरी थी जिसमें से आपकी छह विकेटें निकाली थी पेसर ने और नौ विकेटें निकाली थी आपके स्पिनर ने। लेकिन गाइस ये कंडीशन कुछ और थी क्योंकि इंडिया के स्पिनर वहां पर हावी थे। इसके अलावा आप सबको पता है कि आप, मैं हमेशा कहती हूँ पिच स्टैट्स कई बार हमें डाइवर्ट करते हैं, लेकिन हमको टीम की भी कैपेबिलिटी देखनी चाहिए। जैसे ऑस्ट्रेलिया की जैम्पा बहुत अच्छी फॉर्म में, तो विकेट मिलनी तय है। गाइस इसके अलावा अगर हम बात करें बांग्लादेश पाकिस्तान का वो मैच जहां तेरह विकेटें गिरी थी, आठ विकेट मिली थी वहां पेसर को और मात्र पांच विकेट मिली थी स्पिनर को। तीनों ही मैच आपके सामने आप देख सकते हो किस तरह का स्कोर बन रहा है, किसको ज्यादा मदद मिल रही है यहाँ पर पेसर स्पिनर में। गाइस आगे बात करेंगे दोनों टीम की क्या होने वाली है प्लेइंग इलेवन। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं अपने ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ियों की। तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ओपन करने आएंगे डेविड वार्नर, जिनका वॉर इस मैच में भी होते हुए आपको दिखेगा, उनका साथ देते हुए नजर आएंगे ट्रेविस हेड। ट्रेविस हेड पे मैं भरोसा कभी भी नहीं करती हूँ, ये आया राम गया राम है सबको, मतलब मुझे तो यही लगता है, आपको क्या लगता है आप अपना भी बता सकते हो मुझे, लेकिन यहाँ पर ट्रेविस हेड के साथ मैं नहीं जाऊंगी, ऑलमोस्ट तय है मेरे माइंड में ये। उसके बाद नजर आएंगे मिचेल मार्श जो मस्ट पिक रहेंगे, लास्ट मैच में क्या जबरदस्त खेला था। उसके अलावा फिर नजर आएंगे स्टीव स्मिथ। देखो नॉकआउट मैच में स्टीव स्मिथ की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा रहती है, इस मैच में स्टीव स्मिथ इजिली अपना विकेट फेंक के नहीं जाएंगे, एक बड़ी पारी बल्ले से आने की उम्मीद है। इसके अलावा लबुशाने जिसने पूरे वर्ल्ड कप में अच्छी परफॉर्मेंस दी है, इंग्लिश की साथ ऑलमोस्ट मैं नहीं जाने वाली हूँ, लेकिन मैक्सवेल इस मैच में मेरे मस्ट पिक रहेंगे। पैट कमिंस और हेजलवुड में से किसी एक के साथ जाना है, लेकिन मिचेल स्टार्क और जैम्पा बॉलिंग से मेरे मस्ट पिक यहाँ रहने वाले हैं। और बैटिंग से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर स्टीव स्मिथ, मिचेल मार्श और डेविड वार्नर। तो ये जो पांच छह खिलाड़ी मैंने आपको पॉइंट आउट किया है ना गाइस, इनको आपको कंफर्म अपनी टीम में रखना ही रखना है। क्यों रखना है, इन सारे खिलाड़ियों की बात करेंगे। रिसेंट पांच मैचेस के अलावा साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट कैसा स्टैट्स है, पिच पे कैसी परफॉर्मेंस है, तो आगे देख लेते हैं। बिना स्टैट्स के टीम तो नहीं बनने वाली, वहीं से आपको डिसाइड करोगे कि आपके ग्रैंड लीग की रिस्की पिक और स्मॉल लीग की सेफ प्लेयर कौन से होने वाले। तो वार्नर की सबसे पहले बात करेंगे, आप रिसेंट परफॉर्मेंस देखो, यहाँ पर लास्ट मैच में हाफ सेंचुरी, उसके पहले भी पांच में से तीन बड़ी पारियां हैं। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट स्टैट्स भी अच्छा है यहाँ पर, और लेकिन वेन्यू पे स्टैट्स अच्छा नहीं है। ट्रेविस हेड की बात करेंगे, सत्रह रन यहाँ पर शतक, उसके बाद देखो कंटिन्यूअसली तीन बैक टू बैक फ्लॉप है, यहाँ पर रिस्क हालांकि लिया जा सकता है, ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं ट्रेविस हेड, स्मॉल लीग में ड्रॉप करा जा सकता है। सो साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट बारह मैच में तीन सौ, वेन्यू पे एक मैच में उनतालीस रन। मिचेल मार्श की बात करेंगे, एक सौ इक्कीस, दो विकेट, छत्तीस रन, चौबीस रन, लास्ट मैच में एक सौ सत्तर रन मारा था। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट तेईस मैच में पांच सौ चौरानवे रन, आठ विकेटें निकाली है, ठीक है। आगे देख लेते हैं गाइस, यहाँ पर अगर बात करें लबुशाने की, बासठ, अट्ठारह, इकहत्तर, चौदह, लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई थी। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट नौ मैच में चार सौ अठहत्तर रन, साठ का एवरेज है। देखो साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट लबुशाने के स्टैट्स बहुत अच्छे हैं। और एक चीज आपको बताती हूँ, ऑस्ट्रेलिया अगर पहले बैटिंग आती है तो वहां पर लबुशाने को भी आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, आप टेन इज टू वन के कॉम्बिनेशन में खेल सकते हो। लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया चेस करने आएगी तो वहां पर आप ड्रॉप आराम से कर सकते हो, ठीक है। आगे अगर जोश इंग्लिस की बात करें, चौदह अड़तीस तीन जीरो, देखो बैटिंग आती वाती है नहीं यार इनकी, इसीलिए मैं इनके साथ जाती नहीं। हालांकि प्लेयर बहुत धमाल के हैं, मैक्सी की बात करेंगे, इकतीस रन एक विकेट, जीरो विकेट, एक सौ एक रन, इकतालीस रन एक विकेट, लास्ट मैच में दो सौ एक और एक विकेट। वो इन ह्यूमन पारी, वो आतंकी पारी और काफी ज्यादा मतलब आतंक मचाया था उस मैच में मैक्सवेल ने। जिस तरह से उस अफगानिस्तान के खिलाफ उस खेल में जान फूकी थी, उस मतलब ऑलमोस्ट वो मैच हम सबको लग रहा था कि क्या ऑस्ट्रेलिया हार चुकी है, लेकिन मैक्सवेल ने दिखा दिया कि आप कभी भी अपने को हारा हुआ महसूस मत करो। जब तक आपके अंदर हिम्मत है, आपको कोई, अगर आप अपने आप से नहीं हारे हो तो दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं हरा सकती है। आगे बात करेंगे साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट तेरह मैच में एक सौ छब्बीस रन, ग्यारह विकेट, वेन्यू पे एक मैच खेला है, चौदह रन। गाइस देखो यहाँ पर मैक्सवेल मस्ट पिक रहेंगे मेरे, काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। स्टीव स्मिथ के साथ मैं जाऊंगी, सात इकहत्तर अठारह चौवालीस तिरसठ, आखिरी दोनों मैच में परफॉर्मेंस भी आई है। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट बीस मैच, बीस मैच में सात सौ से ऊपर रन, वेन्यू पे भी देख लो स्टैट्स अच्छा है। कमिंस की बात करेंगे, एक विकेट दो विकेट दो विकेट, लास्ट दो मैच से विकेट नहीं मिली है, यहाँ पर आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट बारह मैच में सत्रह विकेट, मिचेल स्टार्क एक विकेट एक विकेट जीरो विकेट दो विकेट एक विकेट। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट पंद्रह मैच में इक्कीस विकेट निकाल चुके हैं। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट स्टैट्स अच्छे हैं स्टार्क के। आगे देख लेते हैं जैम्पा, चार विकेट तीन विकेट तीन विकेट एक विकेट दो विकेट। जैम्पा देखो सबसे ज्यादा कंसिस्टेंट बॉलिंग में है अगर ऑस्ट्रेलिया के, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि इस वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग उनकी थोड़ी कमजोर कड़ी नजर आई है, क्योंकि बैटिंग कहीं से भी कमजोर नहीं है, बैटिंग से हर एक खिलाड़ी अपना योगदान दे रहा है। लेकिन अगर जैम्पा की बात करें तो सबसे ज्यादा कंसिस्टेंट बॉलर जो कि हर मैच में आपको विकेट निकाल के दे रहे हैं। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट सत्रह मैच में उन्नीस विकेट, हेजलवुड एक विकेट दो विकेट दो विकेट दो विकेट, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली थी। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट पंद्रह मैच में छब्बीस विकेटें निकाल चुके हैं। आगे बात कर लेते हैं गाइस एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टैट्स आप देख सकते हो, अगर कोई चेंज होता है तो आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो टीम क्रिएट करने की। अगर बात करें बॉलिंग ऑर्डर की तो पावर प्ले में हेजलवुड, स्टार्क, कमिंस बॉल डालेंगे, मिडिल ओवर में जैम्पा, कमिंस, मैक्सी और यहाँ पर हेजलवुड, डेथ ओवर में हेजलवुड, स्टार्क और कमिंस। जहां पर जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि मिचेल स्टार्क, जैम्पा तो मस्ट पिक रहेंगे। थर्ड ऑप्शन हमारे पास अगर ऑस्ट्रेलिया पहले गेंदबाजी आती है तो वहां पर आपको हेजलवुड और कमिंस में से किसी एक को अपने टीम में रखना पड़ेगा। इसके अलावा मैक्सवेल, अब देखो ज्यादातर ओवर मैक्सवेल भी करेंगे तो वो तो हमारे टीम में रहने वाले हैं। तो तीन बॉलर हो गए, चौथा बॉलर अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग आएगी तो आपको यहाँ पर वो बाद में पता चलेगा कि किस तरह से कंडीशन है, ठीक है। बाकी आगे मैं आपको बताऊंगी गाइस। अब बात करेंगे साउथ अफ्रीका की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली। तो साउथ अफ्रीका की तरफ से ओपन करने आएंगे क्विंटन डिकॉक, जिनका हो सकता है ये आखिरी साल हो वर्ल्ड कप का। तो यहाँ पर Quinton de Kock back to back बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है। और अगर साउथ अफ्रीका की मैं बात करूं, लीग मैच में आई थिंक वर्ल्ड कप का दूसरा शायद मैच था जहां पर ऑस्ट्रेलिया को साउथ अफ्रीका ने एक रनों से मात दी थी। भाई 134 रन बहुत होते हैं, इतने बड़े रन के अंदर से मात दिया था। तो क्या वैसा ही मैच फिर होगा वो तो बाद में पता चलेगा, लेकिन क्विंटन डी कॉक उनका साथ देते हुए नजर आएंगे। Temba Bavuma first down batting आएंगे, रस्सी वेंडर दसन जो कि मेरे मस्ट पिक रहेंगे। फिर देखने को मिलेंगे एडम मार्करम, हेनरिच क्लास। देखो मार्करम और क्लासन में से किसी एक के साथ आप जा सकते हो क्योंकि अब मार्करम के साथ वो बॉलिंग वाली कंडीशन भी नहीं है। इसके अलावा जैनसन के साथ यहाँ मस्ट पिक होंगे मेरे मार्को जेंसन। केशव महाराज शम्सी में कोई एक पिक होंगे जिस, जिसमें कि, कि मैं जाऊंगी महाराज के साथ। रवाडा और कुर्जी में मैं कुर्जी को प्रेफर करूंगी, लेकिन यहाँ पर साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग आती है तो मैं रबाडा को भी अपने टीम में रखूंगी, ट्राई जरूर करूंगी और उधर से हो सकता है मेरे पास बॉलर फिर कम हो जाएंगे। तो गाइस ये देख सकते हो आप यहाँ पर मेरे इंपॉर्टेंट प्लेयर जो मैंने आपको यहाँ पर पॉइंट आउट करके बता दिए, और ये प्लेयर मैंने क्यों सेलेक्ट किए हैं, इनके सारे प्लेयर के अभी मैं आपको बताऊंगी रीसेंट परफॉर्मेंस आखिरी पांच मैचेस की ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट कौन सा खिलाड़ी कैसा परफॉर्म करता है। यहाँ पर अगर बात करें कोलकाता की पिच ईडन गार्डन में क्या स्टैट्स है तो आगे देख लेते हैं। यहाँ पर प्लेयर परफॉर्मेंस में सबसे पहले क्विंटन डी कॉक की बात करेंगे, एक सौ चौहत्तर, चौबीस, एक सौ चौदह, पांच, इकतालीस। आखिरी पांच में से अगर आप देखो ना तीन अच्छी पारियां आई हैं जिसमें से दो तो सेंचुरी भी है। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट उनतीस मैच में एक हजार से ऊपर रन, छत्तीस का एवरेज है। वेन्यू पे परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। बावुमा की बात करेंगे सोलह, अट्ठाईस, चौबीस, ग्यारह, तेईस, पूरा कंप्लीटली फ्लॉप शो यहाँ पर है। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट छह मैच में दो सौ अठहत्तर रन, छप्पन का एवरेज, वेन्यू पे भी स्टैट्स अच्छे नहीं है। रसी वेंडर दसन एक इक्कीस, एक सौ तैंतीस, तेरह, लास्ट मैच में छिहत्तर रन। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट छह मैच में दो सौ अड़तीस रन, चालीस का एवरेज, वेन्यू पे एक मैच खेला है, केवल तेरह रन बनाया था। आगे देख लेते हैं गाइस, यहाँ से अगर हम बात करें मार्करम की, साठ, इक्यानवे, छह, नौ रन। आखिरी आखिरी अगर तीन मैच में देखो तो मार्करम फ्लॉप थे। यहाँ पर मार्करम इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे क्योंकि बैक टू बैक तीन फ्लॉप के बाद इस मैच में मार्करम के बल्ले से पचास आना कंफर्म है। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट दस मैच में चार सौ दो रन, यहाँ पर पैंतालीस का एवरेज है। क्लासन की बात करेंगे नब्बे, बारह, पंद्रह, एक, दस। क्लासन काफी टाइम से फ्लॉप है, मुझे लग रहा है इस मैच में क्लासन भी एक अच्छी पारी खेल सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट बारह मैच में पांच सौ इकतीस रन, उनसठ का एवरेज है। मिलर तक किलर की बात करेंगे जिनकी ये परफॉर्मेंस काफी कम आती है क्योंकि देखो बैटिंग ही कम मिलती है, लेकिन जितनी मिल रही है बैटिंग हुनार है। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट स्टैट्स भी अच्छा है, पच्चीस मैच में नौ सौ से ऊपर का रन, पचपन का एवरेज है। जैनसन की बात करेंगे, पावर प्ले स्पेशलिस्ट और बॉलिंग स्पेशलिस्ट जैनसन, जो कि आपको बॉलिंग से कंफर्म दो विकेट और अगर मौका मिल गया बैटिंग का तो तीस चालीस पॉइंट वहां से भी दिला देंगे। और इसीलिए मेरे कैप्टनसी के बहुत पहले ऑप्शन होते हैं ये, पचहत्तर रन, दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, लास्ट मैच में एक विकेट। देखो आखिरी पांच में एक भी मैच ऐसा नहीं है जिसमें विकेट ना मिली हो। अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट छह मैच में दस विकेट, यहाँ पर एक सौ साठ रन, वेन्यू पे एक मैच खेला, एक विकेट लिया है। रबाडा एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली थी। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट चौदह मैच में उनतीस विकेट, वेन्यू पे एक विकेट। केशव महाराज की बात करेंगे, एक विकेट, जीरो विकेट, चार विकेट, एक विकेट, दो विकेट। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट आठ मैच में ग्यारह विकेटें निकाली है, वेन्यू पे एक मैच खेला है, केवल एक विकेट मिली है।
कुर्जी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, आप देख भी सकते हो किस तरह से भर भर के विकेट निकाल रहे हैं, तीन विकेट तीन विकेट, दो विकेट दो विकेट, चार विकेट। और कुर्जी इस मैच में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। आप ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट चार मैच में छह विकेट, शम्सी दो विकेट, ज़ीरो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, एक विकेट। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट आठ मैच में पंद्रह विकेट निकाल चुके हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं गाइस, यहाँ पर ये बात हुई है प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के, ऑलमोस्ट प्लेइंग इलेवन है। एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टैट्स आप देख लो, हालांकि मुझे लग नहीं रहा है इस टीम में कोई चेंजेस होने वाले हैं। तो बॉलिंग ऑर्डर की बात करूं तो पावर प्ले में रबाडा, कुर्जी, जैनसन, और जैसा कि मैंने आपको बताया ये तीनों गेंदबाज बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। मिडिल ओवर में केशव महाराज मेरे इंपॉर्टेंट बॉलर रहने वाले हैं, कुर्जी, शम्सी, जैनसन, डेथ में कगिसो रबाडा, कुर्जी और जैनसन। तो ये जो चार बॉलर मैंने आपको बताया ना, ये इस मैच में मेरे साइड से बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर साउथ अफ्रीका पहले गेंदबाजी करने आती है उस कंडीशन में। तो गाइज आगे बात कर लेते हैं, ये बात हुई है प्लेयर परफॉर्मेंस की, अब बात करेंगे एज अ टीम परफॉर्मेंस कौन किस पे भारी रहता है। तो मैं अगर बात करूं पूरे हिस्ट्री की तो दोनों टीमों ने आपस में एक सौ नौ मैच आमने सामने खेला, जिसमें से पचास मैच ऑस्ट्रेलिया ने जीता और पचपन मैच जीता साउथ अफ्रीका ने। तो बहुत ज्यादा अंतर नहीं है यहाँ पर। अगर आप स्टैट्स की देखो तो आखिरी मैच जैसा कि मैंने आपको बताया साउथ अफ्रीका ने जीता था, क्विंटन डिकॉक ने सेंचुरी लगाई थी, मार्करम ने पचासा लगाया था, बहुमा पैंतीस, केशव महाराज दो विकेट, रबाडा तीन विकेट, जैनसन दो विकेट। जो मैंने आपको तीन चार बॉलर बताया उसमें से तीन बॉलर के स्टैट्स आप देख सकते हो और रिसेंट भी बहुत अच्छी है, चाहे आप कुर्जी की परफॉर्मेंस देख लो, चाहे यहाँ पर हालांकि कुर्जी का नाम नहीं है और वही मेरे चौथे बॉलर है, बाकी ये तीन नाम मैंने लिया था, केशव महाराज, रबाडा और जैनसन। सामने वाली टीम से लबुशाने की मैंने तारीफ करी थी, मिचेल स्टार्क, जैम्पा और यहाँ पर मैक्सवेल, सारे वो प्लेयर आपको हेड टू हेड में दिख जाएंगे जिनको मैंने आपको बता पहले भी बोल चुकी हूँ। इससे पहले वाला मैच देखेंगे वो भी साउथ अफ्रीका नहीं जीता था गाइस, वहां पर भी देखो बहुत बड़े अंतराल से वहां पर मार्करम ने अच्छा खेला था, मिलर ने अच्छा खेला था, जैनसन ने बैटिंग बॉलिंग सबसे पॉइंट लिया था, सैतालीस रन पांच विकेट। और जैनसन मुझे लग रहा है इस मैच में कैप्टेंसी के सबसे पहले दावेदार रहेंगे, केशव महाराज बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। सामने वाली टीम से यहाँ पर मिचेल मार्श ने, लबुशाने ने, लबुशाने ने देखो यहाँ भी परफॉर्मेंस दी है, यहाँ भी परफॉर्मेंस दी है, ठीक है। इसके अलावा जैम्पा, सीन अबॉट, कैमरन, जैम्पा को यहाँ भी विकेट मिली है, जैम्पा को यहाँ भी विकेट मिली है। तो गाइज यहाँ से आपके कुछ की प्लेयर निकल जाएंगे जिनको आपको अपनी किसी भी टीम से ड्रॉप नहीं करना है, ठीक है। बहुत बार आप ज्यादा वेरिएशन के चक्कर में चीजें बहुत खो देते हो और आपको बाद में पछतावा होता है कि आप चेंज चेंज करने के चक्कर में अपने मेन प्लेयर को अपने टीमों में से चेंज कर देते हो। तो गाइस कुछ जो आपके फिक्स प्लेयर होते हैं ना, फिक्स प्लेयर के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। वो जो एक दो गलती आपसे ग्रैंड लीग में हो रही है ना, वो चूक कहाँ हो रही है, वो एक्चुअली में कहीं ना कहीं ये भी एक उसका पार्ट है। बहुत बार आपके साथ हो रहा है कि आप अपने वेरिएशन के चक्कर में अपने मेन मेन प्लेयर को शफल कर दे रहे हो, और मैं हमेशा कहती हूँ अपने फिक्स प्लेयर के साथ कोई खेल नहीं खेलना है।
बाकी गाइस देखो बहुत सारी बातें होंगी, लेकिन विनिंग प्रोबेबिलिटी किसकी ज्यादा होने वाली है, तो मुझे लगता है साउथ अफ्रीका को इस मैच को जीतना चाहिए। थोड़ा सा मैं दिल से सपोर्ट कर रही हूँ, बाकी क्या होगा कुछ भी हो सकता है, वर्ल्ड चैंपियन है भाई, ऑस्ट्रेलिया कुछ भी कर सकती है। जिस तरह से लास्ट मैच में मैक्सवेल ने किया तो ऑस्ट्रेलिया भी कुछ भी कर सकती है। अगर रीसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो साउथ अफ्रीका अपने आखिरी पांच में से चार मैच जीती है और वहीं ऑस्ट्रेलिया ने पांच में से पांच अनबीटेबल मैच जीते हैं। तो गाइज आप देख सकते हो आंकड़ों में तो ऑस्ट्रेलिया भारी है, लेकिन मुझे लगता है कि साउथ अफ्रीका जीतने वाली। आपको क्या लगता है आप कमेंट करके बता सकते हो। बाकी गाइस देखो जब इतनी सारी बातें मैंने आपको बताई दी है तो आप पैसे भी बनाओ ना। स्पोर्ट्स बाजी आपको लाइव मैच में मौका दे रहा है बहुत सारे पैसे अर्न करने का, जहां पर आपको इस तरह के छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। South Africa will win the ODI match against Australia. अगर आपको लगता है कि साउथ अफ्रीका ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट ये मैच जीतने वाली है तो आप सिर्फ ट्रू और फॉल्स में आंसर करके बहुत पैसे बना सकते हो। तो इसके लिए आपको अदर अदर एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, जिनकी सेफ्टी भी नहीं होती है, जिनकी कोई सिक्योरिटी नहीं होती है। तो गाइज ये बहुत ज्यादा ट्रस्टेड ऐप है, आप यहाँ पर खेलो जहां पर आपको एक एप्लीकेशन में आप फैंटेसी के साथ साथ मल्टीपल गेमिंग खेल सकते हो। इसके अलावा आप देख सकते हो यहाँ पर कितने सारे कॉन्टेस्ट हैं, आपको एक रुपए में पच्चीस हजार रुपए जीतने का मौका मिल रहा है। तो अगर आपके पास पैसे नहीं है एक रुपए लगा के खेल लो, पच्चीस हजार तो जीतने का मौका है। बाकी गाइस देखो इतना स्टैट्स इतने गजब के हम कवर कर रहे हैं कि आपकी विनिंग होनी कंफर्म है। तो इस मैच की बेस्ट फैंटेसी टीम क्या रहने वाली है, तो यहाँ पर विकेट कीपर में डिकॉक और क्लासन, बैटिंग सेक्शन में Warner, Steve Smith, Mitchell Marsh and Rassie van der Dussen. Allrounder की बात करें तो Maxwell, Markram, Jansen, bowling section में जैम्पा एंड रबाडा। रबाडा के प्लेस पे देखो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो, आप यहाँ पर कुर्जी के साथ भी जा सकते हो, एक अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। हालांकि रबाडा भी बेस्ट है, एक्सपीरियंस है। बाकी देखो इस मैच की कैप्टनसी की बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं क्विंटन डिकॉक, वीसी के लिए आप वार्नर के साथ जा सकते हो। अदर ऑप्शन में अगर आप मुझसे पूछोगे तो मेरे पास जैनसन सबसे पहला ऑप्शन होंगे सीवीसी के लिए। तो स्क्रीनशॉट लो, सेम टीम के साथ जाओगे, जबरदस्त विनिंग होने वाली है। सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक के कॉन्टेस्ट जीत के आओगे। कल की अगर वीडियो वाली टीम से खेले होते तो अस्सी परसेंट तक के कॉन्टेस्ट जीते होते। और आज वाली टीम को भी उठा के देख लेना, मैच के बाद मैच कराना। बाकी गाइस देखो ये बात हुई है हमारे स्मॉल लीग की, आपको पता है ग्रैंड लीग में मैं आपको बड़े मैचेस में बहुत सबसे ज्यादा पिक आपको Fantasy CricBall की तरफ से मिलता है। लोग तीन चार पिक दे देते हैं, हम आपको मैक्सिमम पिक देते हैं। Warner, de Kock, Labuschagne, Mitchell Marsh, Steve Smith, Jansen, Maxwell, Markram and Adam Zampa. यहाँ पर गाइस अगर आप देखोगे ना तो हमने आपको ऑलमोस्ट नौ, नाइन फिक्स प्लेयर दे दिए। नाइन आपके पास फिक्स प्लेयर है, सिर्फ और सिर्फ दो प्लेयर पे दिमाग लाना है। स्मॉल लीग में खेलते हो तो दो सेफ प्लेयर के साथ जाना है, अगर ग्रैंड लीग में खेलते हो तो दो रिस्की प्लेयर उठाना है, जिनके आपके अगर मैं बात करूं percentage selection less than twenty percent thirty percent होंगे, उनके साथ टीम क्रिएट करनी है, जिससे कि आप एक डिफरेंट कॉम्बिनेशन, एक डिफरेंट टीम लोगों से, लाखों लोगों से एक हट के टीम क्रिएट कर सको, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हीं नौ में से, उसके लिए कोई छेड़छाड़ नहीं। जैसा लास्ट मैच में भी मैंने कहा था, यहाँ पर भी इस नौ में से छह से सात खिलाड़ी इस मैच में आपको सबसे ज्यादा पॉइंट देंगे, उनसे ज्यादा पॉइंट देख लेना पूरे मैच में कोई नहीं देगा। ठीक है गाइस, तो स्क्रीनशॉट लो, टीम क्रिएट करो, थोड़ा परमुटेशन कॉम्बिनेशन लगाना, वीडियो को फिर से देखना। बाकी गाइस देखो फाइनल टीम आती है मेरे Telegram channel fantasycricball पे, तो जिसने जिसने अभी नहीं ज्वाइन किया है और बहुत ढेर सारी विनिंग करनी है, सेकेंड सेमीफाइनल में आग लगाना है, फाइनल मैच में धमाका करना है, तो गाइस इस cricket वर्ल्ड कप 2023 के लिए टीम बनाने के लिए तैयार जो हमारे साथ Telegram पे लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पिन है, तो फटाफट जाके ज्वाइन हो जाना है। और आज का हमारा गिव अवे क्वेश्चन ये रहने वाला है कि इस मैच में प्लेयर ऑफ द मैच कौन बनने वाला है, और सेकंड क्वेश्चन ये रहने वाला है गाइज, अगर मैं बात करूं कि इस मैच में सबसे ज्यादा मोस्ट ऑफ द सिक्सेस कौन मारने वाला है, तो बहुत इजी क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन का आंसर दे देना है, साथ साथ आपको हैशटैग जरूर लगाना है, हैशटैग आपको लगाना है साउथ अफ्रीका, यहाँ पर S A versus A U S, तो यहाँ पर S A V S A U S, यहाँ पर हैशटैग लगा के आपको दोनों क्वेश्चन का आंसर कर देना है गाइस। तो आज के लिए बस इतना ही, हम जल्द मिलेंगे नेक्स्ट मैच के पूरी प्रेडिक्शन के साथ। एंड I hope so आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। बाकी आप चाहो तो इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो गाइस। वर्ल्ड यहाँ पर world cup 2023 second semifinal match के लिए आप सबको ऑल द बेस्ट।